तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu grammar पढ़ने वाले हैं। Urdu grammar के अंदर सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक है Fel, जिससे आप लोगों के एग्ज़ाम में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आखिर Fel है क्या, क्या पास और फेल वाला Fel कहते हैं या फिर Urdu grammar का ये कोई और Fel है? मतलब Fel का मतलब क्या है, Fel किसे कहते हैं और Fel के जितने भी टाइप हैं हर एक टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है और किस तरह से पूछा जाता है ये आप लोगों को बताया जाएगा। एक भी क्वेश्चन आप लोगों का नहीं छूटेगा जब आप इस वीडियो को कंप्लीट देखकर हर एक टॉपिक को समझ लेंगे। इसी वजह से मैं कहती हूँ आप सभी लोगों को कि आज का ये वीडियो जो है ना बहुत ही ज़्यादा पावरफुल साबित होने वाला है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। इसी वजह से स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए कंप्लीट वीडियो को देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से सुनना है और समझना है ताकि किसी भी टॉपिक से एक परसेंट भी कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में न रहे। ठीक है, उसके बाद से अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और अगर आप लोग पहले से ही सब्सक्राइब करके रखे हुए हैं तो बस आप लोग को कुछ नहीं करना है, वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और लाइक करना है। लाइक तो बस एक ही बार किया जाता है, लाइक एक बार करना है और बाकी जितना मन करे, जितना मन चाहे उतना बार आप लोग शेयर करें। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं Fel को। क्या ये पास और फेल वाला Fel है? एग्ज़ाम में हम लोग पास होते हैं, फेल होते हैं, तो ये पास फेल वाला Fel नहीं है। urdu qawaid यानी कि Urdu grammar का ये Fel है और Urdu grammar में Fel क्रिया यानी कि Verb को कहा जाता है। Fel को इंग्लिश में कहा जाता है Verb और हिंदी में कहा जाता है क्रिया, यानी कि क्रिया को ही, काम करने को ही हम लोग Urdu grammar में क्या कहते हैं, Fel कहते हैं। ठीक है, जैसे कि अभी मैं बोल रही हूँ, बोलना, पढ़ना, पढ़ाना, हंसना, दौड़ना, खेलना, कूदना, तो ये सभी काम है, क्रिया है। तो ये सभी काम क्या कहलाएंगे, उर्दू में Fel कहलाएंगे। यानी कि अभी मैं बोल रही हूँ तो बोलना क्या है, Fel है। पढ़ा रही हूँ, पढ़ाना Fel है। आप लोग पढ़ रहे हैं, पढ़ना Fel है। सुनना Fel है। हंसना, खेलना, दौड़ना, उठना, बैठना, यानी कि Fel जो होता है ना उसके लास्ट में ना होता है। हंसना, खेलना, दौड़ना, उठना, बैठना, आना, जाना, लास्ट में ना ना आ रहा है ना, तो Fel को पहचानने का ट्रिक है कि उसके लास्ट में ना देखने को मिलता है। लेकिन कुछ ऐसे शब्द होते हैं, कुछ ऐसे लफ्ज़ होते हैं जिसके लास्ट में ना होता है लेकिन वो Fel नहीं होता है। जैसे कि नाना, नाना के लास्ट में ना है लेकिन नाना एक काम है नहीं, नाना एक नाम है। ठीक है, तो नाना जो है ना Fel नहीं कहलाएगा, हालांकि उसके भी लास्ट में ना है लेकिन नाना Fel नहीं है, बल्कि वो एक इस्म हो जाएगा। ठीक है, यानी कि नाउन संज्ञा कहलाएगा, नाम कहलाएगा। तो यहाँ पर I hope आप लोगों को Fel समझ में आ गया होगा, यानी कि काम करने को ही क्या कहते हैं, Fel कहते हैं। अब Fel के तीन टाइप मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, लेकिन उससे पहले आप लोग ज़रा Zamana को समझ लीजिए। Zamana को इंग्लिश में कहा जाता है टेंस और हिंदी में कहा जाता है काल।
यानी कि समय को ही क्या कहते हैं, वक्त को ही Zamana कहा जाता है। और जिस तरीके से आप लोग इंग्लिश में टेंस पढ़े होंगे, टेंस के तीन टाइप, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, उसी तरीके से आप लोग हिंदी में काल भी पढ़े होंगे, वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्य काल। तो बिल्कुल वही वाला फंडा आप लोग को उर्दू में लेकर चले आना है। उर्दू में भी काल यानी कि टेंस को क्या कहते हैं, Zamana कहते हैं। और Zamana के भी तीन टाइप होते हैं, जिस तरह टेंस के तीन टाइप, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, काल के तीन टाइप, वर्तमान, भूत और भविष्य, उसी तरीके से Zamana के भी तीन टाइप, पहला है Mazi, दूसरा है Haal और तीसरा है Mustaqbil. यानी कि Mazi को इंग्लिश में कहा जाता है पास्ट टेंस और हिंदी में कहते हैं भूतकाल, और Haal को इंग्लिश में कहा जाता है प्रेजेंट टेंस और हिंदी में कहा जाता है वर्तमान काल। और Zamana Mustaqbil यानी कि Mustaqbil को इंग्लिश में कहा जाता है फ्यूचर टेंस और हिंदी में कहा जाता है भविष्य काल। ठीक है, तो यहाँ पर Mazi, Haal, Mustaqbil ये तीन टाइप है Zamana का, यानी कि Zamana Mazi, Zamana Haal और Zamana Mustaqbil, यानी कि पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर। जो समय बीत गया हो उसे हम लोग Zamana Mazi कहते हैं, यानी कि बीते हुए समय को हम लोग क्या कहते हैं, Zamana Mazi यानी कि पास्ट टेंस कहते हैं। और जो वक्त, जो समय अभी चल रहा है, अभी मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ ना, अभी ये वक्त चल रहा है, तो जो वक्त वर्तमान का हो यानी कि अभी जो वक्त चल रहा है, जो समय चल रहा है, उसको हम लोग कहते हैं Zamana Haal यानी कि प्रेजेंट टेंस। और जो वक्त आने वाला है, जो समय आने वाला है, तो आने वाले समय को क्या कहते हैं हम लोग, Zamana Mustaqbil यानी कि फ्यूचर टेंस। I hope आप लोगों को Zamana समझ में आ गया होगा। तो Zamana के तीन टाइप हैं और इसी बेस पर Fel को भी यानी कि क्रिया को भी तीन भागों में बांटा गया है, तीन टाइप्स में डिवाइड किया गया है। जिस तरह Zamana के तीन टाइप, तो इसी बेस पर जो है ना Fel को भी तीन भागों में डिवाइड किया गया है। एक वैसा काम जो हम लोग पास्ट में कर चुके हों, उस तरह के काम को कहा जाता है Fel Mazi, यानी कि Mazi में जो काम हम लोग कर चुके हैं, पास्ट में जो काम कर चुके हैं, उस तरह के काम को, उस तरह की क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, Fel Mazi. और जो काम हम लोग अभी Haal में कर रहे हो, यानी कि प्रेजेंट टाइम में अभी काम हो रहा है, अभी मैं आप लोग को पढ़ा रही हूँ, आप लोग पढ़ रहे हैं, आप लोग सुन रहे हैं, देख रहे हैं, तो ये जो काम हो रहा है ये Haal में हो रहा है। तो जो Haal में यानी कि प्रेजेंट में काम होता है उस तरह के Fel, उस तरह के काम को क्या कहते हैं, Fel Haal कहते हैं। और जो तीसरा टाइप है Mustaqbil, यानी कि जो काम Mustaqbil में होने वाला हो, यानी कि फ्यूचर में जो काम होने वाला हो, फ्यूचर में जो काम होगा, उस तरह के काम, उस तरह के Fel को कहा जाता है Fel Mustaqbil. यानी कि Zamana के लिहाज से जो है ना Fel को तीन टाइप्स में डिवाइड किया गया है, तीन भागों में बांटा गया है, Fel Mazi, Fel Haal और Fel Mustaqbil. Fel Mazi किसे कहते हैं, जो काम Mazi में किया जा चुका हो, यानी कि पास्ट में किया जा चुका हो। जैसे कि मैं आप लोगों को ऑलरेडी urdu grammar के बहुत सारे टॉपिक पढ़ा चुकी हूँ ऑलरेडी, ठीक है, तो पढ़ा चुकी हूँ, तो ये काम हो चुका है। तो जो काम Mazi में हो गया उसको Fel Mazi, Fel Haal जो काम अभी Haal में चल रहा हो, और Fel Mustaqbil जो काम Mustaqbil में होने वाला हो, यानी कि फ्यूचर में होने वाला हो। आगे मैं आप लोग को क्या पढ़ाऊँगी क्या नहीं पढ़ाऊँगी ये मैं नहीं जानती, लेकिन काम तो आगे होगा, ठीक है। तो जो काम आगे मतलब Mustaqbil में होने वाला उसे Fel Mustaqbil कहते हैं। आप लोग को I hope इतना समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब आगे बढ़ते हैं। जो Fel Mazi है ना, यानी कि Fel के जो तीनों टाइप है, इसमें जो सबसे पहला टाइप है Fel Mazi। Fel Mazi की छः किस्में हैं और इससे आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जाता है और यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा। कोई भी एक सेंटेंस दे देगा, जैसे कि महमूद पटना जाएगा, बताइए ये Zamana की कौन सी किस्म है, ठीक है। महमूद पटना जाएगा तो ये Zamana की कौन सी किस्म है, तो बताइए। महमूद पटना जाएगा it means आने वाले समय में जाएगा, यानी कि ये Zamana का जो किस्म है वो है Mustaqbil, यानी कि ये Zamana Mustaqbil का एग्ज़ाम्पल है, उदाहरण है, ठीक है। तो जिस भी ऑप्शन में आप लोग को दिखाई दे Mustaqbil, उसको टिक कर देंगे। उसी तरीके से Fel से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि सलीमा बाज़ार जा रही है, तो सलीमा बाज़ार जा रही है, इस जुमले में बताइए Fel कौन सा Fel है, Fel की कौन सी किस्म है, ठीक है। तो आप लोग को बताना होगा सलीमा बाज़ार जा रही है, यानी कि काम अभी हो रहा है, प्रेजेंट में हो रहा है, तो ये Fel की कौन सी किस्म है, तो Fel Haal है। तो जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे उसको धीरे से टिक कर देना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर Fel Mazi की छः किस्में हैं और इन छः किस्मों से भी उसी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है जिस तरीके से यहाँ पर, यानी कि कोई भी सेंटेंस उठा कर दे देगा और कहेगा बताइए कि ये कौन सा Fel है, यानी कि Fel की कौन सी किस्म है। तो सबसे पहले ये सभी किस्म को, ये सभी टाइप को समझ जाइए, ठीक है। Fel Mazi की यहाँ पर छः किस्मों को मैं लिख दी हूँ। पहला है Maazi mutlaq, दूसरा है Mazi qareeb, तीसरा है Mazi baeed, चौथा है Mazi istimrari और इसी को Mazi नातमाम भी कहा जाता है, ठीक है। पांचवा है Mazi shakiya या फिर Mazi ehtemali भी इसको कहते हैं। छठा है Mazi तमन्नाई या फिर इसको Mazi शर्तिया भी कहते हैं। तो एक एक करके हम लोग समझते हैं, ठीक है। तो पहला जो टाइप है Fel Mazi की वो है Fel Maazi mutlaq। Maazi mutlaq किसे कहते हैं? Fel Maazi mutlaq यानी कि वैसा Fel, वैसा काम जिसको ख़त्म हुए पता ना चले कि वो काम कब ख़त्म हुआ है। जैसे कि महमूद आया, महमूद अभी आया कि पहले आ चुका है ये नहीं पता है। महमूद आया, अभी आया कि बाद में आया, आए हुए बहुत देर हो गई, ये नहीं पता चल रहा है, यानी कि काम का ख़त्म होना नहीं पता चल रहा है कि काम ख़त्म हुए कितना देर हो चुका है, ठीक है। तो जिस काम को ख़त्म हुए नहीं पता चले कि वो काम कब ख़त्म हुआ है, उसका वक्त ना ज़ाहिर हो, तो उस तरह के Fel, उस तरह के काम को क्या कहते हैं, Fel Maazi mutlaq कहते हैं। तो महमूद आया, सलीमा गई, सलीमा रोई, अभी रोई कि बहुत पहले रोई, ठीक है, पहले बहुत पहले रो चुकी है, ये नहीं पता है, अभी सिर्फ कहा जा रहा है सलीमा रोई, यानी कि काम का ख़त्म होना नहीं हमें पता चल रहा है। तो ये सभी एग्जाम्पल क्या कहलाएंगे, Fel Maazi mutlaq कहलाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दूसरा है Mazi qareeb। Mazi qareeb नाम में ही है करीब, यानी कि जिस काम को ख़त्म हुए ज़्यादा देर ना हुआ हो, अभी करीब करीब यानी कि हाल ही में वो काम ख़त्म हुआ हो, तो उस तरह के Fel को, उस तरह के काम को कहते हैं Fel Mazi qareeb। जैसे कि महमूद आया है, महमूद आया है से पता चल रहा है कि महमूद अभी अभी आया है, यानी कि काम अभी अभी हुआ है। ठीक है, तो जो जिस काम का होना, जो काम अभी अभी ख़त्म हुआ हो, यानी कि जिस काम का ख़त्म होना हमें मतलब ज़्यादा देर ना हुआ हो, हमें पता चले कि उस काम को ख़त्म हुए ज़्यादा देर नहीं हुआ है, तो उस तरह के काम को, उस तरह के Fel को क्या कहते हैं, Fel Mazi qareeb कहते हैं। तो महमूद आया है क्या कहलाएगा, Fel Mazi qareeb, यानी कि इसमें जो Fel है वो Fel Mazi qareeb है। उसी तरीके से सलीमा बाज़ार गई है, तो इसमें कौन सा Fel है, तो Fel Mazi qareeb। यहाँ पर Fel Mazi qareeb को पहचानने का ट्रिक भी है। Maazi mutlaq के बस लास्ट में है लगा दीजिए। Maazi mutlaq क्या था, महमूद आया, नहीं पता चल रहा था कि अभी आया कि बाद में आया, अब बस इसी के लास्ट में है लगा दिया गया है यहाँ पर, तो क्या हो गया है, महमूद आया है, तो ये बन गया Fel Mazi qareeb। तो Fel Mazi qareeb को पहचानने का ट्रिक है कि Maazi mutlaq के लास्ट में बस है लगा होता है, या फिर हो लगा रहता है, या फिर हूँ लगा रहता है, ठीक है, या फिर है लगा रहता है, ये याद रखिएगा। तो है, हो, या फिर है, या फिर हूँ, ये Fel Mazi qareeb के लास्ट में लगा रहता है, ये याद रखिएगा। और उसी तरीके से है तीसरा Fel Mazi baeed। Fel Mazi baeed, baeed से आप लोगों को पता चल रहा है जिस काम को ख़त्म हुए बहुत देर हो चुकी हो, ठीक है, उस तरह के काम को कहते हैं हम लोग Fel Mazi baeed। जैसे कि महमूद आया था, यानी कि महमूद आया था, महमूद को आए हुए बहुत देर हो चुकी है, महमूद आया था। सलीमा बाज़ार गई थी, यानी कि गए हुए बहुत देर हो चुकी है, जाकर आ भी गई है, ठीक है। तो महमूद आया था, सलीमा बाज़ार गई थी, ठीक है, ये सभी एग्जाम्पल है Fel Mazi baeed के। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और Fel Mazi baeed को पहचानने का ट्रिक क्या है, बस इसके लास्ट में देख लेना है, था थे थी रहता है, यानी कि Maazi mutlaq के लास्ट में बस था लगा दीजिए, या फिर थे लगा दीजिए, या फिर थी लगा दीजिए, तो वो हो जाता है Fel Mazi baeed। जैसे कि महमूद आया, ये Fel Maazi mutlaq था ना, इसके लास्ट में बस था लगा दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं महमूद आया उसी तरीके से, बस लास्ट में था लगा दिया गया है, तो ये क्या हो गया है, Fel Mazi baeed हो गया है। तो ये पहचानने का ट्रिक है, था थे थी रहेगा। सलीमा बाज़ार गई थी, लास्ट में क्या है, थी है, तो था थे थी देखने को मिलता है Fel Mazi baeed के लास्ट में। आगे बढ़ते हैं, चौथा है Fel Mazi istimrari या फिर नातमाम। उस तरह के Fel को कहते हैं, उस तरह के काम को कहते हैं जो पास्ट टाइम में लगातार वो काम हो रहा था, यानी कि वो काम लगातार जारी था पास्ट टाइम में, उस तरह के काम को, उस तरह के Fel को कहते हैं Mazi istimrari या फिर Mazi नातमाम। जैसे कि महमूद आता था, इससे जाहिर क्या हो रहा है, महमूद पास्ट टाइम में हर रोज़ लगातार आता था, यानी कि ये काम जारी था पास्ट टाइम में, महमूद आता था। जैसे कि मान लीजिए आप ही लोग हैं, आप किसी से बात करते होंगे तो मान लीजिए कोई आपसे आकर पूछता होगा कि तुम्हारी इससे बात होती है, तो आप लोग कहते होंगे नहीं मेरी इससे बात नहीं होती है, लेकिन पहले होती थी। पहले होती थी से क्या मतलब है, पास्ट टाइम में बात होती थी, यानी कि बात करने का ये जो काम है ये पास्ट टाइम में लगातार होता था, यानी कि बात करने का काम जारी था। तो वही काम जो पास्ट टाइम में जारी हो उस तरह के काम को क्या कहते हैं, Fel Mazi istimrari। तो महमूद आता था, पहले पास्ट टाइम में ये काम जारी था, आने का काम जारी था, ये काम लगातार होता था, महमूद आता था। सलीमा बाज़ार जाती थी, ठीक है। तो Fel Mazi istimrari के पहचानने का ट्रिक क्या है, ता था, ती थी या फिर ते थे लगा रहता है, ठीक है। सलीमा बाज़ार जाती थी या फिर वे लोग झूठ बोलते थे, तो ते थे आ रहा है, ती थी आ रहा है और ता था आ रहा है, यानी कि Maazi mutlaq के लास्ट में बस आप ता था लगा दीजिए, ती थी लगा दीजिए या फिर ते थे लगा दीजिए, तो वो बन जाएगा Fel Mazi istimrari, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पांचवा है Mazi shakiya या फिर Mazi ehtemali। उस तरह के Fel, उस तरह के काम को कहते हैं जिसमें शक पाया जाए, नाम में ही है shakiya, यानी कि जिस काम में शक पाया जाए उस तरह के काम को कहा जाता है Fel Mazi shakiya। जैसे कि महमूद आया और लास्ट में होगा लग गया है, महमूद आया होगा, यानी कि कंफर्म नहीं है, इसमें शक पाया जा रहा है कि महमूद आया होगा। सलीमा बाज़ार गई होगी, शक पाया जा रहा है ना, पता नहीं गई है कि नहीं गई है, शक पाया जा रहा है। वे लोग झूठ बोले होंगे, ठीक है। यानी कि आप एक चीज़ नोटिस कर रहे हैं, Maazi mutlaq के लास्ट में बस होगा या फिर होगी या फिर होंगे लगाया जा रहा है। तो यही है ट्रिक Mazi shakiya को पहचानने का, Maazi mutlaq के लास्ट में होगा, होगी या फिर होंगे लगा रहता है, ठीक है। तो महमूद आया होगा, ये एग्जाम्पल है Mazi shakiya की, ठीक है। लास्ट टाइप है Fel Mazi का, Fel Mazi तमन्नाई या फिर शर्तिया पाया, या फिर इसको शर्तिया भी कहते हैं। मतलब कि नाम से ही क्लियर है, जिस Fel में तमन्ना पाया जाए, ख्वाहिश पाई जाए, ठीक है, शर्त पाया जाए, उस तरह के Fel को कहते हैं हम लोग Fel Mazi तमन्नाई। जैसे कि काश महमूद वक्त पर आया होता तो उसे भी पुरस्कार मिलता, काश महमूद वक्त पर आया होता तो उसे भी पुरस्कार मिलता, यानी कि इसमें शर्त पाया जा रहा है कि काश महमूद आया होता तो उसे भी पुरस्कार मिलता, या फिर इसमें तमन्ना भी पाई जा रही है कि काश महमूद आया होता तो उसे भी पुरस्कार मिलता। यानी कि एक चीज़ आप लोग यहाँ पर नोटिस कर रहे हैं कि काश महमूद वक्त पर आया होता, यानी कि लास्ट में ता, क्या काश सलीमा बाज़ार गई होती, ती लास्ट में क्या आ रहा है, ती आ रहा है। काश वे लोग वक्त पर स्टेशन पहुँच गए होते तो ट्रेन नहीं छूटती, तो लास्ट में क्या आ रहा है, ते आ रहा है। काश वे लोग वक्त पर स्टेशन पहुँच गए होते, लास्ट में क्या आ रहा है, ते आ रहा है, इसमें ता आ रहा है और सलीमा बाज़ार गई होती तो लास्ट में ती आ रहा है। ता ते ती देखने को मिलता है Fel Mazi तमन्नाई के लास्ट में, ठीक है। तो ये पहचानने का ट्रिक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जिस Fel में तमन्ना पाया जाए या फिर शर्त पाया जाए उस तरह के Fel को कहते हैं Fel Mazi तमन्नाई। और पहचानने का ट्रिक क्या है, तो बस Maazi mutlaq के लास्ट में ता ते ती लगा दीजिए तो वो बन जाएगा Fel Mazi तमन्नाई, ठीक है। तो यहाँ पर छः के छः टाइप को आप लोग समझ गए। अब थोड़ा हम लोग आगे बढ़ते हैं, Fel की कुछ और टाइप्स को भी लिख दी हूँ, कुछ और किस्मों को भी लिख दी हूँ, धीरे धीरे इसको भी हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं। अगर आप लोग को बोरिंग थोड़ा सा फील हो रहा है, थोड़ा सा आप लोगों को लग रहा है कि हाँ बीच में ब्रेक ले लेना चाहिए, तो बस आप लोग यहीं पर वीडियो को स्टॉप करके थोड़ा सा पानी वगैरह पीकर और थोड़ा सा ब्रेक ले लीजिए पाँच मिनट के लिए, और फिर आकर आप लोग यहीं से वीडियो को प्ले कर कर देखना शुरू कीजिए, क्योंकि बीच में आप लोगों को पढ़ाई को एंड नहीं करना है, छोड़ना नहीं है, कंप्लीट देखते रहना है, ठीक है, और हर एक पॉइंट को समझते रहना है। और क्या ज़रूरी है, मतलब जित ज़्यादा लंबा तो वीडियो भी नहीं हो रहा है, मैं आप लोगों को शॉर्टकट में समझाने की कोशिश करती हूँ ताकि कम समय में आप लोगों को ज़्यादा नॉलेज भी दे पाऊँ, आप लोगों का समय ज़्यादा वेस्ट ना हो, और साथ में समय जो है ना वो कीमती है, तो इस वजह से समय को ध्यान में रखते हुए मैं आप लोगों को कम समय में ज़्यादा समझाने की कोशिश करती हूँ। तो इसमें बोर फीलिंग वाली कोई बात ही नहीं है, आप लोग आराम से देखिए। जब हम आप लोगों को पढ़ाते पढ़ाते नहीं थक रहे हैं तो आप लोगों को पढ़ते पढ़ते नहीं थकना है, ठीक है। तो चलिए आगे समझते हैं, देखते हैं कि आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहते हैं कि नहीं। जो लोग स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए वीडियो को देखे हैं, ज़रा कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिएगा कि हम स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए कंप्लीट वीडियो को देखे हैं और मुझे हर एक पॉइंट समझ में आया है। ज़रा आप लोग कमेंट में लिखकर बता दीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, Fel mazare को समझते हैं। Fel mazare उस तरह के Fel को कहते हैं, उस तरह के काम को कहते हैं जिस काम का होना मौजूदा और आइंदा ज़माने में मालूम हो। जैसे कि यहाँ पर मैं लिख दी हूँ महमूद आए, महमूद आए, अभी आए कि बाद में आए, मौजूदा और आइंदा ज़मान दोनों मिक्स है। इस तरह के Fel को क्या कहेंगे, Fel mazare कहेंगे। तो महमूद आए, ये क्या हो जाएगा, Fel mazare हो जाएगा। और एक है Fel amar। Fel amar उस तरह के Fel को कहते हैं जिसमें किसी काम को करने का हुक्म दिया जाए, ऑर्डर दिया जाए। जैसे कि मैं ऑर्डर दी, कि मेरे लिए एक गिलास पानी लाओ, एकदम ठंडा ठंडा पानी लाओ क्योंकि बाहर बहुत ज़्यादा गर्मी है, ठीक है, तो मेरे लिए ज़रा एक गिलास ठंडा पानी लेकर आओ। तो, तो इसमें ऑर्डर है, हुक्म है कि मेरे लिए एक गिलास पानी लाओ। तो पानी लाओ यानी कि काम करने का हुक्म दिया जा रहा है। तो जिस काम को करने का हुक्म दिया जाए उस तरह के काम को क्या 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 कहते हैं? Fel amar कहते हैं। तो पानी लाओ, यहाँ से जाओ, यहाँ से तुम भाग जाओ, तुम यहाँ आओ, तुम मेरा पैर दबाओ, तुम मेरा गला दबाओ, ठीक है। कौन से फिल्म में बोलता है वो गला दबाओ, पैर दबाने के लिए बोलता है गला दबाओ गला दबाओ, हाँ रोबोट फिल्म में, ठीक है। तो गला दबाओ या फिर पैर दबाओ, पानी लाओ, यहाँ जाओ वहाँ वहाँ जाओ, जिसमें काम करने का हुक्म दिया जाए उस तरह के काम को क्या कहते हैं? Fel amar कहते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ जाए, आ गया होगा, ये तो बहुत ही ज़्यादा आसान है। अब देखिए अगला है Fel nahi. उस तरह के Fel को कहते हैं, मतलब कि उस तरह के काम को कहते हैं जिसमें किसी काम को ना करने का हुक्म दिया जाए, यानी कि जिस काम को नहीं करने का ऑर्डर दिया जाए उस तरह के काम को कहते हैं हम लोग Fel nahi. जैसे कि तुम मेरे लिए एक गिलास पानी मत लाओ, तुम मेरे लिए पानी मत लाओ, तो मत लाओ, नहीं लाने का हुक्म दिया जा रहा है, काम को नहीं करने का हुक्म दिया जा रहा है। तो इस तरह के Fel को, इस तरह के काम को क्या कहेंगे? Fel nahi कहेंगे, नाम ही में नहीं, ठीक है। वहाँ तुम मत जाओ, वहाँ मत जाओ, तो यहाँ पर जाने से मनाही की, की गई है, यानी कि नहीं जाने का ऑर्डर दिया जा रहा है कि वहाँ मत जाओ, गिर जाओगे, ठीक है। तो मत जाओ, मत पढ़ो, तुम मत पढ़ो, पढ़ लोगे तो सक्सेस हो जाओगे, ठीक है। तो मत पढ़ो, मत जाओ, मत पियो, मत भागो, मत दौड़ो, मत खेलो, नहीं मतलब काम ना करने का ऑर्डर दिया जा रहा है, तो ये सब क्या है? Fel nahi है। उसी तरीके से है Fel lazim. Fel lazim उस तरह के Fel को कहते हैं जिसको पूरा होने के लिए फ़ाइल की ज़रूरत पड़े, यानी कि सब्जेक्ट की ज़रूरत पड़े, कर्ता की ज़रूरत पड़े। जैसे कि मैं सिर्फ बोल दी गया, तो आप लोग सवाल पूछेंगे ना कौन गया, तो मैं बोल दी कि महमूद गया। तो अब महमूद बोल देने से सेंटेंस मतलब पूरा हो जा रहा है ना, गया, सिर्फ मैं बोलूँ गया, तो आप लोग सवाल पूछेंगे कौन गया, यानी कि ये जो गया लफ्ज़ है ये फ़ाइल को ढूंढ रहा है, यानी कि काम जाने का काम कौन किया, कौन गया, तो महमूद गया। अच्छा, यानी कि महमूद कर्ता जब फ़ाइल लग जा रहा है तो मीनिंग समझ में आ जा रहा है कि हाँ महमूद गया, यानी कि ये फ़ाइल को ढूंढ रहा है, काम करने वाले इंसान को ढूंढ रहा है। तो इस तरह के Fel को क्या कहेंगे? Fel lazim कहेंगे। आया, कौन आया, तो राशिद आया, तो कंप्लीट सेंटेंस समझ में आ जा रहा है। आने का काम कौन किया? राशिद, बता दिया जा रहा है, यानी कि ये फाइल को ढूंढ रहा है, सब्जेक्ट को ढूंढ रहा है, काम करने वाले इंसान को ढूंढ रहा है। सोया, कौन सोया, तो महमूद सोया, जागा, हंसा, रोया। अगर मैं इसी तरह से बोलूँ तो आप लोग सवाल पूछेंगे कि आखिर कौन सोया, कौन जागा, कौन हंसा, कौन रोया, ठीक है। तो यानी कि ये सभी Fel फ़ाइल को ढूंढ रहे हैं, काम करने वाले इंसान को ढूंढ रहे हैं। आखिर सोया तो कौन सोया, जागा तो कौन जागा, हंसा तो कौन हंसा और रोया तो कौन रोया, ठीक है। तो इस तरह के Fel को कहेंगे Fel लाजिम, जो कि फ़ाइल को ढूंढता हो, काम करने वाले इंसान को ढूंढता हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, Fel मुतादी उस तरह के Fel को कहते हैं जो फ़ाइल के साथ साथ मफ़ऊल को भी चाहे। यानी कि यहाँ पर देखिए, महमूद ने ख़त लिखा, लिखने का काम तो हुआ है, कौन किया है लिखने का काम, तो महमूद किया है, तो महमूद हो गया फ़ाइल यानी कि सब्जेक्ट, और इसमें मफ़ऊल भी है। किस महमूद ने तो ख़त लिखा, लिखना हो गया Fel और फ़ाइल हो गया महमूद। महमूद ने लिखने का काम किया है, लेकिन क्या लिखा है, तो ख़त लिखा है, यानी कि ख़त लिखा है, लिखने का असर ख़त पर पड़ा है, ख़त लिखा है तो ख़त क्या हो जाएगा, मफ़ऊल यानी कि ऑब्जेक्ट। यानी कि वही मैं आप लोगों को बताना चाह रही हूँ कि वह Fel जो फ़ाइल के साथ साथ मफ़ऊल यानी कि ऑब्जेक्ट को भी चाहे। ये तो ऐसे ऐसा Fel था जो कि सिर्फ फ़ाइल को चाह रहा था। गया तो कौन गया, महमूद गया, यानी कि फ़ाइल बोल देने की वजह से कंप्लीट सेंटेंस समझ में आ जा रहा था। लेकिन ये जो लिखा है, लिखा से हमें ये मतलब लिखा ये जो Fel है ये दोनों को चाह रहा है, यानी कि फ़ाइल को भी चाह रहा है और मफ़ऊल को भी चाह रहा है। लिखा तो किसने लिखा, महमूद ने लिखा, फ़ाइल कंप्लीट हो गया। और क्या लिखा, तो ख़त लिखा, यानी कि मफ़ऊल भी मिल गया। यानी कि ये जो Fel है लिखना, लिखा, ये Fel फ़ाइल को भी चाह रहा है और मफ़ऊल यानी कि ऑब्जेक्ट को भी चाह रहा है। फ़ाइल और मफ़ऊल मिलने की वजह से ये सेंटेंस कंप्लीट हो जा रहा है। तो इस तरह के Fel को कहते हैं हम लोग Fel मुतादी। आगे बढ़ते हैं, Fel मुस्बत। Fel मुस्बत उस तरह के Fel को कहते हैं जिसमें काम का करना या फिर होना ज़ाहिर हो, बस मतलब पता चल जाए कि हाँ काम हुआ है, काम का करना या फिर होना ज़ाहिर हो जाए, उस तरह के काम को कहते हैं Fel मुस्बत। जैसे कि मुंतज़िर नमाज़ पढ़ा, पता चल रहा है कि हाँ पढ़ने का काम हुआ है, बस काम का करना ज़ाहिर हो जाए तो काम हुआ है, पढ़ने का काम हुआ है, नमाज, मुंतज़िर नमाज़ पढ़ा, ठीक है। उसने झूठ बोला तो झूठ बोला, बस बोलने का काम हुआ है, पता चल रहा है कि हाँ काम हुआ है। तो इस तरह के काम, इस तरह के Fel को क्या कहेंगे, Fel मुस्बत कहेंगे। और फिर लास्ट है Fel manfi. Fel manfi उस तरह के Fel को कहते हैं जिसमें किसी काम को सिर्फ नहीं करने का जिक्र हो। देखिए, Fel nahi और Fel manfi में थोड़ा सा का अंतर है। Fel nahi उस तरह के Fel को कहते हैं जिसको नहीं करने का हुक्म दिया जाए, और इसमें उस तरह के Fel को कहते हैं Fel manfi जिसमें किसी काम को नहीं करने का सिर्फ जिक्र हो, जैसे कि वह स्कूल नहीं गया, इसमें पता चल रहा है कि काम नहीं हुआ है, काम नहीं करने का जिक्र है, काम का नहीं होना ज़ाहिर हो रहा है, तो इस तरह के Fel को कहेंगे Fel manfi। लेकिन जिस काम को नहीं करने का हुक्म दिया जाए ऑर्डर दिया जाए, उस तरह के काम को कहते हैं Fel nahi. जैसे कि पानी मत लाओ, वहाँ मत जाओ, तुम मत पढ़ो, तो काम को नहीं करने का हुक्म दिया जा रहा है तो इसको कहेंगे Fel nahi. और जिसमें हुक्म नहीं हो, सिर्फ काम को नहीं करने का जिक्र हो, ठीक है, यानी कि काम का नहीं होना जाहिर हो, तो उस तरह के Fel को कहते हैं Fel manfi. जैसे कि वह स्कूल नहीं गया, सिर्फ पता चल रहा है कि हाँ काम नहीं हुआ है, तो इस तरह के Fel को कहेंगे Fel manfi. I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो फाइनली यहाँ पर जाकर Fel का ये सारा टॉपिक कंप्लीट होता है। I hope आप लोगों को हर एक टॉपिक समझ में आया होगा। अगर आप लोग यहाँ तक वीडियो बिना स्किप किए देखे हैं और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझे, एकदम बारीकी से समझे हैं, तो मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि Fel से एक भी क्वेश्चन आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे, हर एक क्वेश्चन को बना कर आएंगे, क्योंकि जितना भी टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है वो हर एक टॉपिक को मैं आप लोगों को बता दी और एकदम बढ़िया से समझा दी। समझ में आया है कि नहीं कमेंट बॉक्स में एक बार लिख कर बता दीजिएगा। और एक क्वेश्चन आता है Fel मुफरद और Fel मुरक्कब से। अब यहाँ पर आप लोग ज़रा समझ जाइए, Fel मुफरद उस तरह के Fel को कहते हैं जिसमें सिर्फ एक ही लफ्ज़ हो, जैसे कि हंसना एक लफ्ज़ है, दौड़ना एक लफ्ज़ है, लिखना एक लफ्ज़ है, भागना एक लफ्ज़ है। तो जिस Fel में एक ही लफ्ज़ हो उस तरह के Fel को कहते हैं Fel मुफरद। और जिस लफ्ज़ में, जिस Fel में एक से ज़्यादा लफ्ज़ हो, जैसे कि चोरी करना, तो चोरी करना ये Fel है, काम है, लेकिन इसमें दो लफ्ज़ है, चोरी और करना, चोरी करना। रिश्वत लेना, रिश्वत और लेना दो लफ्ज़ है। थप्पड़ मारना, थप्पड़ और मारना, थप्पड़ मारना दो लफ्ज़ है। तो इस तरह के Fel को कहते हैं Fel मुरक्कब। तो ये पॉइंट भी आप लोग याद रखिएगा, हो सकता है कि Fel मुफरद और Fel मुरक्कब से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दे, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हालांकि इसका पीडीएफ भी टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया जाएगा। तो अगर आप लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, आप लोग सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है, आप लोग लिंक पर क्लिक करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज़ अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो मैं बार बार आप लोगों से कहती हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, और मेक श्योर कि आप लोग नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लिए हों, ठीक है। तो अब आप लोग इसके नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए, बहुत जल्द इसका नेक्स्ट वीडियो भी अपलोड होगा। तब तक के लिए मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।